नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel history with Narendra में। आज CBSE 12th class का हिस्ट्री का एग्जाम हुआ 1st term का। आइए उसको सोल्व करने का प्रयास करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता की किस पुरावस्तु का उपयोग मुख्यतः लंबी दूरी संचार व्यवस्था में किया जाता था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकसित हड़प्पा पुरास्थल आज के गुजरात में स्थित है? तो धोलावीरा है, जहाँ से जलाशय के चिन्ह भी मिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाई संस्कृति का शिल्प उत्पादन का केंद्र था? तो सभी जानते हैं, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, चन्हुदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित बौद्ध के स्तूपों में से किसका संरक्षण कराने के लिए भोपाल के शासकों खासकर बेगमों ने धन उपलब्ध कराया? तो सांची का स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिसेन जिसने प्रज्ञा प्रशस्ति की रचना की थी वह निम्नलिखित में से किस शासक का दरबारी कवि था? तो वो समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, अ, 6, बुद्ध की उपमाता संघ में आने वाली पहली भिक्षुणी बनी, निम्नलिखित में से उनके नाम की पहचान कीजिए। तो उनका नाम था, उनका नाम था, निम्नलिखित में से उनके नाम की पहचान करें तो उनका नाम था, अ, महाप्रजापति गौतमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महानवमी डिब्बा विस्तृत अनुष्ठानों का केंद्र था, यहाँ निम्नलिखित अनुष्ठानों में से कौन सा मनाया जाता था? तो ऑप्शन सी नवरात्रि अनुष्ठान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित शासकों में से कौन सा तुलुवा राजवंश का, तुलुव वंश का कौन सा शासक था यहाँ पर? Option D Krishnadev Raya. Next question है, निम्नलिखित घटनाओं में से किसने बुद्ध की बाहरी दुनिया की पहली यात्रा को पीड़ादायक बनाया? तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, उसने बीमार, अ, व्यक्ति और लाश को देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित में से किस गुरु ने सिख समुदाय को सामाजिक, आर्थिक और सैन्य, अ, बल की, अ, रूप में गठित किया? तो अगर एनसीईआरटी से देखें तो उसका आंसर सी माना जाएगा। वैसे इसका आंसर है हरगोविंद सिंह, परंतु एनसीईआरटी की बात हो रही है तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन सा क्षेत्र है जिस, जिसमें हड़प्पाई लिपि को रहस्यमयी बनाया था? तो ऑप्शन जो 4 है इसमें वो राइट हो जाएगा, ऑप्शन 4। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गुप्त शासकों में से को-, कौन सा सर्वाधिक बलशाली और लोकप्रिय शासक था? तो समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर फिलिंग the blanks दे रखा है, कौन नीचे दिए गए विकल्प विकल्पों में से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। जब बौद्ध धर्म पूर्वी एशिया में फैला तो तीर्थयात्रियों जैसे डैश चीन से लेकर भारत तक बौद्ध विचारधारा की खोज में यात्रा की। तो राइट आंसर हो जाएगा फाशियान, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अपनी प्रतिष्ठा को प्रदर्शित करने के लिए कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में निम्नलिखित किस धर्मस्थल के सामने हॉल बनवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हॉल, या अब वहां पर मंडप आ सकता है, मंडप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पुस्तकों में कौन सी चाणक्य के द्वारा लिखी गई है? तो चाणक्य ने सभी जानते हैं कि अर्थशास्त्र की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विजयनगर के निकट कृष्णदेव राय ने कौन सा नगर बसाया था? नागलपुरम नामक नगर है वो बसाया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युद्धों में से कौन सा विजयनगर साम्राज्य का पतन लाया? तो राक्षस तंगड़ी का युद्ध, जिसको तालीकोटा का युद्ध भी कहते हैं, और जो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था बहमनी और विजयनगर के बीच में, जिसमें बहमनी जो राज्य हैं वो जीत जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन विदेशी शक्तियों ने सांची स्तूप के पूर्वी द्वार को अपने देश में ले जाना चाहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फ्रांसीसियों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर जोड़ा जो है सही सुमिलित है वो देखना है हमें। तो बुद्ध का जो निर्माण है कुशीनगर में हुआ था, और ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर कुछ जानकारी दी गई है, जानकारी को पढ़ करके हमें सही आंसर चुनना है। तो यह आरंभिक भारत का सबसे चर्चित विधि दस्तावेज है। यह संस्कृत में लिखा गया है, यह दूसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व से दूसरी शताब्दी के मध्य लिखा गया है। तो मनुस्मृति यहाँ पर राइट हो जाएगा। Next question, question number twenty one, Buddha की शिक्षाओं से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा आ, सही युगम, युगम सही है? तो दुख और आत्महीन, वो आत्मा को नहीं मानते थे और दुख उनकी शिक्षाओं में शामिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अलवार संतों के संबंध में निम्नलिखित कथन का पठन कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो पहला कथन दिया गया यहाँ पर, पहला कथन है अलवार शिव के प्रति समर्पित थे, तो ये गलत है, यहाँ पर ये विष्णु के प्रति समर्पित थे। नेक्स्ट है अलवार के स्त्रोत भजन, जो उनका भजन है वो नल नल दिव्य प्रबंधन में संकलित है, सही है। अंडाल अलवार परंपरा से थी, ये भी सही है, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भारत में पहली बार ईस्वी पूर्व पहली शताब्दी में निम्नलिखित साम्राज्यों में से किसने सोने के सिक्के प्रचलित किए थे? तो कुषाण सभी जानते हैं, कुषाणों ने। और सबसे अगर पूछे बड़ी संख्या में तो गुप्त आता है इसमें, तो पहली बार पूछा गया तो सबसे पहले किसने चलाए थे? तो कुषाणों ने चलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा त्रिपिटक का त्रिपिटक का भाग नहीं है? तो ये क्वेश्चन यहाँ पर हिंदी हिंदी वर्जन में गलत दिया गया है। इंग्लिश वर्जन में दिया गया है कि कौन सा ग्रंथ निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ त्रिपिटक का भाग है, इंग्लिश वर्जन में ऐसा दिया गया है। तो इंग्लिश वर्जन में ये क्वेश्चन सही है, हिंदी वर्जन में ये क्वेश्चन गलत है। तो इसका जो है सभी छात्रों को इसका बेनिफिट्स है वो दिया जाएगा, ग्रेस मार्क्स में दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty, question number twenty five, निम्नलिखित को कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें सबसे पहले क्या हुआ था, सिकंदर का आक्रमण नहीं, अशोक नहीं, इसमें सबसे पहले था मगध के शासकों की सत्ता पर पकड़ हुई थी। उसके बाद सिकंदर का आक्रमण हुआ था, उसके बाद सिकंदर का आक्रमण हुआ, उसके बाद अशोक का शासन, उसके बाद गुप्त शासन का आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसमें राइट जो है वो डी हो जाएगा, यहाँ पर डी आंसर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अर्नेस्ट मैके ने कौन सी पुस्तक लिखी? तो अर्ली इंडस सिविलाइजेशन उन्होंने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सिद्ध करता है कि हड़प्पाई समाज में कुछ ही अधिकारी निर्णय लेते थे और उन्हें लागू करते थे? तो हड़प्पा पुरावस्तुओं की असाधारण एकरूपता मिली है, ये भी सही है। ईंट जिनका उत्पादन एक केंद्र पर नहीं होता था पर वे समान अनुपात में मिली, यह भी सही है। बाकी ये बस्ती रणनीति के अनुसार नहीं बसाई गई, ये गलत दिया है यहाँ पर। पूरे हड़प्पाई समाज में एक शासक था, इस इस बात को अभी तक कोई सिद्ध नहीं कर पाया है। तो इसमें एक और दो है जो दिया है वो राइट ऑप्शन हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर एक राइट है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित जानकारी की सहायता से महाभारत के चरित्र की पहचान कीजिए। हस्तिनापुर के शासक समय से पहले मृत्यु हो गई, धृतराष्ट्र के भाई थे, तो पांडु राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, मौर्य साम्राज्य के इतिहास के पुनर्निर्माण के कौन से प्रमुख साहित्यिक स्रोत हैं? तो मेगस्थनीज का कार्य भी है, और अर्थशास्त्र, बौद्ध और जैन और पुरानी ग्रंथ। तो एक दो तीन जिसमें है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, तो यहाँ पर अभिकथन और कारण दिया गया है, तो इसमें राइट आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty one, question number thirty one है यहाँ पर, निम्नलिखित कथनों में से बौद्ध के अनुयायियों के संदर्भ में सही है। तो बाकी ये गलत दिए गए हैं तीन के तीन, इसमें चार है वो सही है। हीनयान ने, जो हीनयान के अनुयायी थे अपने आप को थेरवादी कहते थे, वो अपने आप को हीनयानी नहीं, नहीं कहते थे बल्कि थेरवादी कहते थे। हीनयान, हीनयान जो वर्ड है वो उनके लिए महायानों ने यूज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथनों का चयन कीजिए। तो इसमें जो सही कथन है दो, तीन और चार है। राइट ऑप्शन, सॉरी जो राइट है वो ऑप्शन इसमें डी है, एक दो और चार, एक दो और चार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। तो यहाँ पर भी हमें एक व्यक्तित्व की चरित्र की पहचान करनी है, तो इसमें हडिम्बा आ जाएगा। राक्षस, उसने एक राक्षस पुत्र को जन्म दिया था घटोत्कच को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये मोहनजोदड़ो की जो घरेलू स्थापत्यता है उसकी यहाँ पर कुछ बातें दी गई है, हमें सही कथन है वो उनकी पहचान करनी है। तो यहाँ पर ऑप्शन दो, दीवारों में खिड़कियां नहीं थी, ये भी सही है। घर के मुख्य द्वार से आंतरिक भाग का सीधा अवलोकन नहीं होता था, ये भी सही है। तो बहुत से घरों में ऐसे कुएं थे जो कक्ष में बनाए गए थे जिनमें बाहर से आया जा सकता था। तो ये दो ऑप्शन बी और सी सही है। इसका बेनिफिट, ये क्वेश्चन भी आ, सभी के इसको इस आंसर में जो इसका बेनिफिट है वो मिले, मिलेगा, क्योंकि दो इस, इस दो ऑप्शन जो है इसमें सही हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, तो इसमें उचित मिलान करना है हमें। कनिंघम भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले डायरेक्टर जनरल, यहीं से इसका आंसर मिल जाएगा आपको डी का वन, तो यही हो जाएगा। बाकी भी आप मिलान मैंने किए हुए हैं वो भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, विजयनगर के विजयनगर संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? तो इसमें जो है विजयनगर की स्थापना चौदहवीं शताब्दी में हुई थी, ये भी गलत है। तो दूसरा इसमें तालीकोटा का युद्ध होता है, ये भी सही है। दूसरा तीसरा है ये भी सही है। यहाँ पर हम्पी के भग्नावशेष को कॉलिन मैकेंजी द्वारा प्रकाश में लाया गया था। नेक्स्ट ये भी गलत है, विजयनगर की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी, यहाँ पर कृष्णदेव राय दे रखा है तो ये गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ये क्वेश्चन हमने कर लिया है, ये पेज दोबारा आ गया, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आ गया यहाँ पर, thirty seven, question number thirty seven, Kabir के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कबीर की रचनाएं केवल बीजक में है, गलत है। यहाँ पर दूसरे ग्रंथ भी हैं, गुरु ग्रंथ साहिब में भी है इनकी रचनाएं। उनके जो सेकंड है, कबीर बहुत से बहुतों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं और हैं, ये बिल्कुल सही दिया गया है। वो निर्गुण भक्ति के थे और वो निर्गुण में किसी भी देवता को वो नहीं मानते हैं, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, इसमें सही जो है जोड़े की पहचान करनी है हमें। अब्दुल रज्जाक फारस का था, है ना, निकोल कंटी इटली का था, निकितिन ये रूस का था। तो इसमें राइट आंसर है बी। दुआर्ते बारबोसा ये कहाँ का था? पुर्तगाल का निवासी था, जो कि विजयनगर की यात्रा पर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दी गई जानकारी को पढ़िए। यह चौदहवीं सदी की दरगाह है। मोहम्मद बिन तुगलक पहला सुल्तान था जो इस दरगाह पर आया था। यह अजमेर में है, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन की मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन कॉलिन मैकेंजी के बारे में सही हैं? तो यह एक अभियंता सर्वेक्षण और मान, ये भी तो सही है इसमें, यह भारत का पहले सर्वेयर बना, यह भी सही है। वह अपनी मृत्यु तक इस पद पर बना रहा, वो भी सही है। और इसमें जो है ये गलत दिया गया लास्ट वाला, तो इसमें जो ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। जले अनाज के दानों तथा बीजों की खोज से पुरातत्वविद आहार संबंधी आदतों के विषय में जानकारी प्राप्त करने में सफल हो पाए हैं, तो इनका अध्ययन डैश कहलाता है। तो पुरा वनस्पतिज्ञ इनका अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा जैन परंपराओं से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन सी यहाँ पर जो है वो राइट है, तो यह जैन धर्म की शिक्षा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 43, महाभारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? तो इसमें पहला कथन, पहला, दूसरा और तीसरा जो कथन है वो सही दिए हैं, तो इसलिए ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप वीडियो को रोक करके भी आराम से वीडियो को ये क्वेश्चंस को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44, नीचे नीचे दी गई जानकारी को पढ़िए और सही आंसर का चयन कीजिए। यह अत्यंत दर्शनीय और धार्मिक स्थानों में से एक है। संभवतः इसका प्रयोग केवल राजा और उसके परिवार के द्वारा किया जाता था। देवस्थल के रूप में अब मूर्तियां नहीं है। तो हजार राम मंदिर जिसको कृष्णदेव राय के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, कथन और कारण दिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, ये मूर्ति दी गई है यहाँ पर महात्मा बुद्ध की, और ये कौन सी कला में बनाई गई है? तो इसको मथुरा कला में बनाया गया है। इसका राइट आंसर मथुरा कला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, ये दृष्टि बाधित बच्चों के लिए है जो देख नहीं सकते, उनके लिए क्वेश्चन था। तो बुद्ध ने भिक्षुओं की एक संस्था संघ का निर्माण किया था, तो यहाँ से भी आप उस आंसर का, इमेज वाले आंसर का आइडिया लगा सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक यहाँ पर पैराग्राफ दिया गया है, इसको पढ़ करके कुछ क्वेश्चन है दिए गए हैं, उनका आंसर देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचाल नरेश ने प्रतियोगिता का आयोजन क्यों किया गया था? तो अपनी पुत्री का विवाह करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत काल में द्रौपदी के विवाह का स्वरूप क्या था? तो बहुपतित्व था, उसके 5 पति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, कुंती ने अपने शब्द वापस क्यों नहीं लिए? कुंती आदेश दे चुकी थी जिनका उल्लंघन नहीं किया जा सकता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, यह कहानी पांडवों के भाईचारे को कैसे मजबूत करती है? पांडवों ने हर बात पर बंधुता दिखाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, महाभारत के इस स्रोत से ऋषि व्यास की भूमिका का विश्लेषण कीजिए। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, व्यास एक दृष्टा, संगीतकार और दूरदर्शी ऋषि थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, द्रौपदी, व्यास ने द्रौपदी के साथ पांच भाइयों के विवाह को किस प्रकार उचित ठहराया? तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, व्यास ने द्रौपदी को उसके पुनर्जन्म के बारे में बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया गया है शंकर देव के बारे में, जो कि पंद्रहवीं शताब्दी में एक असम के वैष्णव जो भक्त भक्त थे। कुछ क्वेश्चन ये हैं उसके बारे में, इस पैराग्राफ के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शंकर देव का समकालीन था? तो इसमें कबीर था, ये तो बहुत पहले हो चुके हैं, बुद्ध, महावीर, चाणक्य, तो ये ऑप्शन राइट था इसमें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम शंकर देव को सर्वोच्च संत विद्वान क्यों मानते हैं? उन्होंने आध्यात्मिक ज्ञान को प्रेषित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन से पंथ का शंकरदेव ने पालन किया? तो वो एक वैष्णववाद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकरदेव का व्यक्तित्व कैसा था? तो वो एक धार्मिक व्यक्तित्व के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, निम्नलिखित में से शंकरदेव का प्रमुख कार्य कौन सा है? तो कीर्तन घोष उनका प्रमुख कार्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, शंकरदेव ने भागवत पुराण पर जोर क्यों दिया? राइट आंसर हो जाएगा ए, भगवान की भक्ति में आत्मसमर्पण करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ मानचित्र दिया हुआ था, तो ये एक को पहचानना हमें यहाँ पर ए है, ये किस नगर का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये सांची है, तो सांची दिया गया है। फर्स्ट का आंसर 59 क्वेश्चन का आंसर का आंसर हो जाएगा राइट सांची। अब ये हमें नेक्स्ट देखना है, ये बी दिया है यहाँ पर, बी को पहचाना ये कौन सा है? तो ये विजयनगर को दिखाता है यहाँ। क्वेश्चन नंबर 60 का बी आंसर हो जाएगा। ये दृष्टि बाधित बच्चों के लिए थे, तो अगर आपको मैप नहीं आ रहा था तो यहाँ से भी आप आंसर का आइडिया लगा सकते थे, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में प्राचीन स्तूप कौन सा है? सांची का स्तूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी का एक महत्वपूर्ण साम्राज्य था? तो विजयनगर साम्राज्य था। तो आज की जो सीबीएसई का एग्जाम हुआ उसकी आंसर की आ, मैंने बना दी है, बच्चे अपने यहाँ से अपने जो मार्क्स हैं उनका आइडिया लगा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।